नमस्कार नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आँ क्लास 12th Mathematics 2018 का CBSE का पेपर सॉल्व कर रहे हैं आज के लाँ तो उसका section D हम लोग discuss कर रहे थे तो उसकी section D में काफी सारे questions हमने discuss कर चुके हैं कुछ questions इस section में इस वीडियो में हम आपके साथ discuss कर रहे हैं सबसे पहला question जो आपके सामने है यह बहुत important topic है applications of derivative अब applications of derivative का यह question definitely हर हाल में आपका exam में पूछा जाता है और student इस type के question से बहुत ज़्यादा ड़ता है बहुत ज़्यादा गबराता है तो आपको उस question से डरना नहीं है गबराना नहीं है थोड़ा सा practice करने से यह इसली समझ में आ जाता है देखते हैं इसी question को देखते हैं और बताते हैं इसमें कुछ बाते हैं important बाते हैं जो आपको याद रखनी होंगी यहां क्या बोला गया एन ओपन टैंक विदा स्क्वायर बेस एक टैंक है और वो भी ओपन है ओपन का मतलब क्या होता है ओपन का मतलब वो तो उपर से खुला हुआ ठीक है और वर्टिकल साइट वर्टिकल साइट का मतलब साइट बिलकुल सीधी सीधी इस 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 सबसे पहली चीज तो मुझे इन क्वेश्चिंज में या इस ताइप के प्राबलम में देखना होता है कि एक चीज गिवन लिखा होता है यह देखिए यहाँ यह गिवन लिखा है गिवन कौंटिटी ऑव वाटर पर कोई टेंक है उसमें वाटर की कौंटिटी गिवन है गिवन का मतलब वो फिक्स है fix का मदर that behave like a constant ये चीज़ इस टाइब के questions में application of derivative का maximum minima पर भेज़ problem होता है तो इसमें ये given quantity जो है सबसे पहले तो इस चीज़ को ढूढ़िए कि what is fix उसके बाद हमें शू क्या करना है cost of material अब उस box को या उस tank को किस से बनाया जा रहा है उस metal का ही cost लगेगा ठीक है अब उस metal का cost जब लगेगा तो metal उसकी walls को बनाएगी और कितनी walls को बनाएगी five walls को बनाएगी क्योंकि क्या बताया गया open tank है जी open tank का मतलब उपर से खुला उपर से खुला का मतलब side की चार दिवारे हैं और नीचे base भी present है और base कैसा है square base ठीक है square base का मतलब नीचे length और breadth इक्वल है आई देखिए दिरे दिरे solution स्टार्ट करते हैं इसका तो हमने जब square base दिया हुआ है हमें तो हमने क्या किया length is equals to a breadth is also equals to a क्योंकि base square है और height different है तो height को मैंने h ले लिया ठीक है length breadth और height ये तीनों चीज़ें आपके पास आगी अब आपको दिया है कि volume fix है तो अगर इस length, breadth और height से उस tank के volume को निकाले हम तो volume is equals to length a, breadth a and height h तो v is equals to a square into h ठीक है यहां पर ये v जो है ये given quantity है ये ये v fix है और उधर a और h जो है ये variable है आपको क्या करना है हर एक question में इस type से धूनना है सबसे पहला काम यही करना है कि जो चीज़ given है उसकी term में express कर लेना है बाकी दो variables को अब इस variable को या इन variables में जो दो variable है a square a और h किसी एक की value इस v और दूसरे की term में निकाल लीजिए माल लीजिए मैं h की value यहां से निकाल लेता हूं तो वो किसके एकोल आ जाएगी that will be v divided by a square h is equal to v divided by a square यानि मैंने h की value v और a की term में निकाल लीजिए is it fine? ठीक ठीक है तो यह मैंने आपके सामने देखे box बना दिया या वो tank बना दिया जिस tank को आपने construct करना है और इसका ये और ये दोनो same है ये और ये ये base square की form में है और height ये h है तो आपको क्या करना है? cost of material will be least तो material जो है कौन सा लगने वाला है? वो लगने वाला है metal का जी कहां पर लगेगा? एक तो इस base पर लगेगा कितना? आपने का उसका area होगा length into breadth a into a ठीक है? फिर उसके बाद a into h एक ये वाला और एक a into h side वाला फिर a into h ये वाला और a into h पीछे वाला तो four times a into h मेरे पास ये आ जाएगा तो ये वो area हो गया जितने area में metal लगने वाली है इसको मान लीजिए मैं इसका surface area की term में s से represent करूँ तो आपने देखा कि वो जो surface area है वो कितना हो गया? a square plus four a h अब आप देखेंगे कि जब मैं a की value या h की value चेंज करूँगा तो इसका surface area कम या जादा होता चला जाएगा इसका मतलब ये surface area एक variable quantity है vary करेगी जी किस-किस पर depend कर रही है आपने देखा इधर a है यानि a पर depend कर रही है साथ ही साथ h पर भी depend कर रही है तो a और h पर depend कर रही है लेकिन आप सूचें कि अगर ये किसी एक ही चीज पर dependence बना लें तो उसके लिए क्या करें? इस h की जगा ये जो result मैंने यहां से निकाल रखा है ये put कर देना है s is equals to a square plus 4a और h के place पर v divided by a square तो s is equals to a square plus 4v divided by a तो इस तरह के maxima minima की applications के जो problems होगी उन सब में इसी तरह की चीज मिलेगी सबसे पहले तो variable आपके पास होगे एक given thing होगी उस given thing की को जो है आप जुन variables की term में express कीजिए और दो variables में से किसी a को इस constant और एक variable की term में represent कर लीजिए जैसे मैंने यहां से h को v और a की term में represent कर दिया और v मेरे पास है constant है और उसकी यहां जिस चीज को maximize या minimize करना हो उसमें जरूत पढ़ने वाली होती है यह हमेशा always ऐसा ही होगा ठीक है अब इस surface area को हम लोग minimize करना चाहेंगे क्योंकि हमारा इरादा क्या है cost को minimum करने का तो cost को minimum करने के लिए surface area minimum होगा तो पक्की बात है जो बनाने वाला होगा कम से कम पैसे लेगा आप से तो इसलिए आप क्या कीजिए इसका derivative कीजिए ds by da क्योंकि उधर एक variable है v तो constant की तरह treat करेगा तो इसका derivative करेंगे तो कितना आएगा 2a plus 4v a constant है क्या बचा 1 upon a 1 upon a का derivative करेंगे negative 1 upon a square यह मेरे पास आगया ds by da का value जो कि कितना हो गया which is 2a minus 4v divided by a square अब क्या करते हैं जी maximum minimum में इसको equal to 0 put कर लेते हैं इसे equal to 0 put कीजी ठीक है तो put this ds by da equals to 0 यानि 2a minus 4v upon a square is equal to 0 या आप कह दीजिए a square से multiply करो तो मेरे पास कितना आगया 2a cube minus 4v is equal to 0 या कहिए 4v is equal to 2a cube या v is equal to a cube upon 2 v is equal to a cube और ये 2 upon 4 आएगा तो upon में 2 आजाएगा v की value आगई मेरे पास अब v की value से अगर मैं h की value नहाँ से निकालने की कोशिश करूँ तो मेरे पास h is equal to v की जगा मैंने पूट किया a cube upon 2 और upon में a square आजाएगा तो a upon 2 आगया जाएगा it means मेरे पास आगया h is equal to a upon 2 यानि height is equal to या depth is equal to half of its width depth h जो है ये depth होगी घहरा ही होगी मुचा ही कह दो है घहरा ही कह दो ही की बात है तो गहरा ही जो है depth is equal to half of its width एक चीज़ तो ये प्रूब कर देज़े ये चीज़ प्रूब कर देने थे लेकिन अभी ये कहीं नहीं प्रूब हुआ कि cost of material will be least least का मतलब minimum मुझे show करना है यानि ये जो surface area मैंने यहां से निकाला है इस surface area को minimum करना है तो उसके लिए मुझे इस single derivative जो मैंने निकाला इसका एक derivative में और निकाल लेता हूँ और उस single derivative को मुझे positive show करना होगा कैसा show करना होगा double derivative अगर positive होता है तो वो क्या रजल देता है वो आपको minimum को show करता है तो आईए एके respect में इसका derivative करो तो कितना आगया मेरे पास 2A का derivative करेंगे तो आपके पास 2 आएगा negative 4 भी अल्रेडी है यह 1 upon A square है इसको अगर मैं उपर ले जाओ तो negative 2 आगे ले आईए A की पावर minus 3 यानि मेरे पास जो result आगया यह positive और यह भी minus माइनस बन करके यह एक positive result आगया बस के विल मुझे positive negative भी देखना था तो मेरे result positive आगया तो surface area क्या हो गया? minimum हो गया लेकिन कब हो गया? when h is equals to a by 2 यानि depth is equals to half of its width तो आपने कहा surface area is minimum when depth is equals to half of its width तो यहाँ चलिए मैं लिख देता हूँ थोड़ी से जगा बना कर गया surface area is minimum when depth is half of width depth जो है वो width के आधे के बराब है ठीके तो इस तरह की questions का थोड़ा सा practice कीजिए और बड़ी आसानी के साथ आप इसको कर पाएंगे तो please थोड़ा सा practice आप करने करते ही यह एक लंबा बड़े जादा marks का question आप आसानी से solve कर पाएंगे ठीक है? ठीक अगली question की तरह बढ़ते हैं अगला question मेरे सामने देखते हैं क्या है suppose a girl throws a die if she gets one or two she tosses a coin three times and notes the number of tails कहता अगर उसमें जब एक die को थो किया तो die पर आप जानते हैं वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स आता है अगर वन टू आ रहा है तो एक काम करना उसने थ्री फोर फाइव सिक्स आ रहा है तो कुछ और एक काम करना है ठीक है तो ये जो दो चीजे हैं इन दोनों चीजों को आपने देखा उसके बाद उसने क्या किया अगर वन टू आता है तो एक coin को तीन बार उसने फैंका और अगर थ्री फोर फाइव सिक्स आता है तो एक coin को एक ही बार फैंका और head or tail note किये जो भी आएगए इफ शी अप्टेंड एग्जिक्ली वन टेल अगर उसका एक टेल आया वट इस दी प्रोइल्टी देट शी थ्री उस थ्री फोर फाइव सिक्स तो सबसे पहले तो मुझे समझना है ये किस चीज़ का या किस topic से based problem है ये question based theorem पर based है based theorem पर present है अब based theorem में क्या होता था अगर मैं जलती से एक idea दो based theorem में हमारे पास कोई भी एक experiment हम लोग करते थे और उस experiment में जो भी मेरे पास events बनते थे उन्हें मैं चलिए h1 और h2 माल लेता हूँ यहाँ पर मुझे h1 और h2 क्या दिखाई दे रहा है सबसे पहले उस लड़की ने जो die को थो किया उस पर 1, 2, 3, 4, 5, 6 उसे obtain हुआ अगर मैं h1 माल लो एक event और h2 एक दूसरा event माल लो तो h1 मेरे पास event हुआ of getting 1 और 2 ठीक है इसी तरीके से h2 मेरे पास क्या हो गया that is the event of getting 3, 4, 5 और 6 ठीक है तो h1 और h2 इवेंट हमें पता लग गए उसके बाद last में जाकर के देखिए उसने पहले case में उसने एक coin को तीन बार फेंगा दूसरी case में उसने एक coin को एक ही बार फेंगा और उसने क्या महांगा हमसे getting exactly one tail इसका मतलब यह हुआ कि यह जो दोनो cases मेरे पास बन रहे है चाहे 1, 2 आने पर की बात की जाए या 3, 4, 5, 6 के बात जो काम किया उसने वो one tail obtain करने की बात वो करता है तो अगर मैं एक event माल लो वो है getting exactly one tail और वो getting exactly one tail जो है वो इस दोनो cases में बने गा ह1 में भी और ह2 के बात में ठीक है तो यहां पर आप देखिए कि जब उसने 3 coins एक coin को तीन बार फैका एक coin tossed three times एक coin को अगर आप तीन बार फैकते हैं तो आपको क्या क्या obtain होता है सारे cases में लिखता हूँ तीनो head दो head एक tail head tail head और tail head head या head tail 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 head tail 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 head और last में tail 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 यह 8 cases मेरे पास बने गाजा 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 and 8 एक coin को तीन बार फैंका 8 cases बन गए उसके बाद एक coin को एक बार भी फैंका है एक coin is tossed once उसमें केवल या तो head आएगा या tail अब देखें जी question को मैंने अभी केवल simplified form में लिखा अब मुझसे क्या पूछा है what is the probability that she threw 3, 4, 5, 6 कि उसने 3, 4, 5, 6 obtain किया यानि H2 उसने obtain किया इसके probability लिखनी है probability of H2 उससे पहले पढ़ते है if she obtained exactly one tail exactly one tail यानि A probability मुझे निकालनी है H2 की जबकि A already happened यानि exactly one tail उसको already obtained हो चुका है तो इसकी probability किस तरह से लिखेंगे probability of H2 into probability of H2 when A already happened divided by probability of H1 probability of H1 when A already happened I think just a minute this is the formula मुझे निकालना है probability of that C3 3, 4, 5, 6 यानि H2 when A already happened तो formula उसके लिए probability of H2 into probability of A H2 divided by total probability से कहते है probability of H1 H1 H2 A H2 अब देखिजी इनकी probability हम लिख लेते है तो probability of H2 H2 की probability किया है आपने देखा जब आपने एक coin को एक डाई को एक बार फेंका तो इस H1 की probability के जो case मेरे पास आ रहे है 1 और 2 यानि 2 upon 6 जिससे आप 1 upon 3 कह सकते है और probability of H2 यानि 3, 4, 5, 6 के 4 upon 6 यानि 2 upon 3 अब आया मेरे पास A H2 A H2 का मतलब exactly one tail जब कि H2 का case है तो ये वाला case sorry H1 का case है ठीक है तो पहले वाले case में exactly one tail का 1, 2, और ये 3 case है कितने में से? 8 में से तो this is 3 upon 8 और इस दूसरी case में जो कि probability of A H1 बनेगा उसमें 1 upon 2 2 cases है उसमें से एक में exactly one tail है बस अब क्या करना है अब सा सीधा सीधा value put करना है probability of H2 ये है 2 by 3 into A H2 A H2 that is 1 by 2 then probability 1 by 3 into 2 by 3 plus and then 2 by 3 and this is 3 upon 8 this is 3 upon 1 by 3 probability of H1 H1 is 1 by 3 and probability of A H1 A H1 is 3 by 8 plus probability of H2 that is 2 by 3 into probability of A H2 that is 1 by 2 बस्षिंप्लिफाई कर लीजिए that will give you the the complete result तो ये base theorem है base theorem भी बहुत important topic होता है base theorem पर base problem या total probability पर base problem exam में अच्छी तरह से काफी पूछा जाता है तो आप इस पर भी practice कर सकते हैं और base theorem पर तो खास्त और से अच्छी तरह से practice आप कीजिए काफी सारे problems आप कीजिए so that कि आप confident हो पाएंची आईए एक question और discuss कर लेते हैं इस video में देखते हैं क्या है अगला question मेरे सामने question number 23 और इस 23 में कि तो numbers are selected at random without replacement from the first five positive integers first five positive integers की बात कर रहे हैं आपसे first five positive integers one two three four and five ठीक है क्या किया गया इसमें से दो numbers को चोज़ किया गया ठीक है without replacement चलिए मैं सारे option बना लेता हूँ आपके सामने one पहले मैंने चूज़ किया उसके साथ two हो सकता है one के साथ three हो सकता है one के साथ four हो सकता है one के साथ five हो सकता है इसी तरीके से माली जे मैंने two लिया replacement करना नहीं है without replacement है without replacement है जी ठीक है तो इसका मतलब one one वाला case नहीं आएगा two two वाला case नहीं आएगा तो two के साथ one यह already है तो आपके पास आगया two three two के साथ four two के साथ five ऐसे three के साथ four three के साथ five and then four के साथ five कितने cases हो गए one two three four five six seven eight nine ten तो आप से कहा कि two numbers are selected at random from the first five positive integers इसके बाद किते है x denote the larger of the two x denote the larger of two x जो है इन में से जो बड़ा है ना उसको x लेद बता रहे हैं जी आप तो आई ए x की value क्या हुई जी आपने देखा x यहां कितना हो गया larger of two two यहां कितना three यह four यह five यहां कितना three यह क्या five यह कितना four यह कितना five यह कितना five यह के फाइड ना ? तो आपके पास यह 5, is it 5, तो अब आप यह देखें कि X की जो values मेरे पास आ गई, वो या तो 2 है, 3 है, 4 है, और 5 है, तो अगर मैं यहां पर उस X को लिखूं तो मेरे पास 2, 3, 4, और 5 ही तो है, अब मुझे क्या करना है, X denote the larger of the 2, तो वो आपने जब larger of the 2, यानि यह जो options आपने बनाए थे, इन मेंसे जो बड़ा value है, 1 और 2 में कौन बढ़ा, 2, 1 और 3 में कौन बढ़ा, 3, 1 और 4 में कौन बढ़ा, 4, तो आपके पास किवल 4 ही values आई, 2, 3, 4, और 5, यह आपके पास बन गया X की value, question क्या पूछा, find the mean and variance of X, mean and variance of X, यानि probability का problem है जी, तो आपने क्या करना है, इनका probability भी निकालना है, ठीक है, तो probability जो इसका बनेगा, मेरे पास इसको चलिए, मैं PI से, इसे XI से denote कर रहा हूं, तो 2 का probability क्या है जी, दो आप यह देखिए, कहा मिला जी आपको, किवल एक ही जगा मिला, इन सब में देख रहा है, एक ही बार में, तो यह हो गई, 1 upon 10, क्योंकि यह 10 cases है, उन 10 देखिए, गिन सकते हैं, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, और यह 10, दस में से, किवल एक ही case आपके पास है, जहां पर 2 आ रहा है, तो 2 cases हो गए जी, अगर मैं 3 ढूनने की कोशिच करूँ, तो 3 मुझे 2 बार मिल रहा है, तो 3 की probability होगी 2 by 10, चार ढूनने की कोशिच करूँ, तो 4 मुझे 3 बार मिल रहा है, 3 by 10, और 5 ढूनने की कोशिच कर रहा हूं, तो 5 भी मुझे 3 बार मिल रहा है, 5 मुझे 1, 2, 3, 4 बार मिल रहा है, ठीक है, तो that is 4 by 10, इन सब का sum 1 आना चाहिए, 4 और 3, 7, 2, 10, ठीक है न, क्योंकि सारी की सारी probabilities क जो sum आपके पास आता है, that is always 1, ठीक है, तो मेरे पास xi आगया, मेरे पास pi आगया, मुझे क्या चाहिए, mean निगा नहीं है, mean of the random variable, जिससे आप mu से denote करते हैं, उसके लिए formula होता है, sigma xi into pi, sigma xi into pi का मतलब, इस xi और pi दोनों का क्या कर लो, आप multiplication कर लो, तो वो mean निकल आएगा, आपके पास, ठीक है, तो mean निकाल देते हैं जी, उसको, correct, तो xi into pi, तो इसका multiple करूँ, तो 2 upon 10, this is 6 upon 10, 12 upon 10, और 20 upon 10, इन सब को add कर लो, 20 और 12, 32 और 36, 40 upon 10, तो 40 upon 10 का मतलब, 4 आगया जाए, तो this gives me 4, तो mean का value तो मेरे पास, इस random variable x का, जो mean आगया, that is 4, अब चाहिए मुझे variance, जिसे sigma square से represent करते हैं आप, formula उसके लिए sigma, xi square pi, minus sigma xi pi का whole square, ठीक है, तो आप यहां देख रहें, xi square pi भी मुझे चाहिए, तो यह xi pi का value तो है मेरे पास, मैं अगर xi के square कर लूँ, यानि इसको एक बार xi से और multiply कर लूँ, तो xi के square बन जाएगा, यह मेरे पास, ठीक है, तो आईए, इसको भी निकालते हैं, तो मेरे पास कितना आया यह, आपने 2 से इसको और multiply कर लें एक बार, तो 4 upon 10 आएगा, यह आगया मेरे पास, xi square इंटो pi, तो 4 upon 10, यह आगया मेरे पास 18 upon 10 और यह 48 upon 10 और यह 100 upon 10, correct, that gives me 100 upon 10, तो 4 upon 10, 18 upon 10, 48 upon 10 और 100 upon 10 और अगर मैं इन सब को simplify कर लो, add कर लो, तो 170 upon 10 mean 17 आगया जा, तो this gives me 17 और यह sigma xi pi, जिसका value मेरे पास 4 आया था, and 4 square, it means 17 minus 16, that gives me 1, तो sigma square, जिसे variance आप लोग पढ़ते हैं, तो variance is equals to 1 in this case, ठीक है, तो यह कुशन, समझे थोड़ा सा, और फिर उसके बाद कीजिए, ठीक है, तो इतना ही रहने देंगे इस वीडियो में, thank you, thank you very much for watching,